खाद्य सुरक्षा योजना 2020 साथ में आपको बताया जाएगा आपके गांव में कितने राशन कार्ड बीपीएल हैं, एपीएल है, स्टेट बीपीएल है, उनकी सूची आप किस तरह से देख सकते हैं। दोस्तों, आयुष्मान भारत योजना का लाभ उन्हीं को दिया जाएगा राजस्थान में जो खाद्य सुरक्षा योजना में जुड़े हुए हैं, जिनको राशन मिलता है, उन्हीं को आयुष्मान भारत योजना का लाभ दिया जाएगा। तो दोस्तों, आप अपने गांव के राशन कार्ड की सूची किस तरह से देख सकते हैं कि कितने राशन कार्ड हैं वो खाद्य सुरक्षा योजना में जुड़े हुए हैं, साथ ही कितने ऐसे राशन कार्ड है जो खाद्य सुरक्षा योजना के लिए अप्लाई किए हुए हैं, जो अस्वीकृत हो गए या फिर लंबित हैं। अगर आप अपने राशन कार्ड की डिटेल चेक करना चाहते हैं कि आपने कब कब राशन प्राप्त किया, अगर आप देखना चाहते हैं कि आपके गांव या फिर आपके जो ग्राम पंचायत में दुकान है उनके द्वारा कितना कितना राशन किन किन को दिया गया, तो उसकी भी जानकारी आप यहां से देख सकते हैं। वो कैसे देख सकते हैं वो वो हम आपको बताने वाले हैं। दोस्तों, आप वीडियो को अंत तक देखें। साथ ही दोस्तों, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो आपको सूचना मिल जाए, और इस वीडियो को लाइक कीजिए। तो आइए दोस्तों, आज आपको बताते हैं राशन कार्ड सूची आप किस तरह से देख सकते हैं आप अपने ग्राम पंचायत की। दोस्तों, इस राशन कार्ड की वेबसाइट है वो आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आप जानना चाहते हैं इस वेबसाइट के बारे में तो Jan Suchna dot Rajasthan dot G O V dot in, उसके बाद में पी डी एस आप टाइप करें, उसके बाद में ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। दोस्तों, इस वेबसाइट के माध्यम से आप अपने गांव में देख सकते हैं कि कितने राशन कार्ड है वो बीपीएल हैं, कितने एपीएल हैं, कितने स्टेट बीपीएल हैं और कितने अंत्योदय हैं। साथ ही दोस्तों, अगर आपने खाद्य सुरक्षा योजना में अगर फॉर्म भर रखा है, अगर आपको नहीं पता है कि आपका फॉर्म एक्सेप्ट हुआ है, रिजेक्ट हुआ है या पेंडिंग है, तो इसकी भी जानकारी आप यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अपने राशन कार्ड के बारे में जानना चाहते हैं कि आपके राशन कार्ड से कब कब राशन प्राप्त किया है, तो वो भी आप यहाँ से जान सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों, हम आपको बताना चाहेंगे कि हर आदमी के मन में जो सवाल आते हैं राशन कार्ड को लेकर, उनके हम जवाब आपको देते हैं इसी वेबसाइट के माध्यम से। जैसे कि अक्सर पूछे जाने वाले प्रश्न, यहाँ पर आपके मन में जो सवाल होते हैं वही यहाँ पर प्रश्न दिए गए हैं। जैसे मेरे गांव के राशन कार्ड की दुकान एवं राशन कार्ड धारकों को बताएं। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर क्लिक करते एक नया पेज ओपन होगा। अगर मान लीजिए आपके मन में ये सवाल नहीं है, प्रश्न नहीं है, तो आप क्या करेंगे, दो नंबर वाला चेक कर सकते हैं। मेरे का राशन कार्ड पर मैंने क्या सामग्री ली है। अगर आपने अपने राशन कार्ड में कोई राशन प्राप्त कर रहे हैं, केरोसिन प्राप्त कर रहे हैं, तो आप यहाँ से अपने राशन कार्ड की डिटेल है वो चेक कर सकते हैं अपने राशन कार्ड नंबर डालकर। और यहाँ पर उसके बाद में है मेरे राशन कार्ड की दुकान पर ऐसे लोगों की सूची बताई जिन्हें बिना बायोमेट्रिक यानी कि अंगूठा सत्यापन के सामग्री दी गई है।
यानी कि बिना बायोमेट्रिक सत्यापन के राशन दिया गया, उनकी भी आप जानकारी यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं कि आपके पंचायत में जो दुकान है राशन डीलर की, उन्होंने कितने ऐसे लोगों को बिना अंगूठा लगाए यहाँ से राशन दिए हैं। सबसे पहले आपको अपना जिला सेलेक्ट करना है, उसके बाद में आपको पता ग्रामीण शहरी वो सिलेक्ट करना है, उसके बाद में पंचायत समिति है वो सिलेक्ट कर लेना है, उसके बाद में आपको ग्राम पंचायत सेलेक्ट कर लेना है, उसके बाद में आपको खोजे पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप खोजे पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इसी तरह से एक पेज ओपन होगा, दुकान का, राशन कार्ड धारक का और ऐसे लोगों की सूची बताएँ जिन्हें बिना बायोमेट्रिक अंगूठा सत्यापन के सामग्री दी गई है। ये अंत में आप सभी देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप जैसे मान लीजिए पात्र राशन कार्ड धारकों की सूची जिन्हें कभी राशन वितरित नहीं किया है, तो इसका भी आप देख सकते हैं कि अगर वो खाद्य सुरक्षा योजना में जुड़ा हुआ है, अगर उसको राशन नहीं दिया जा रहा है तो उनकी भी आप सूची यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों आप अपने पूरे गांव की जानकारी मात्र एक क्लिक में यहाँ से जान सकते हैं। अगर आप राशन कार्ड के बारे में कोई भी जानकारी चाहते हैं तो आप इस वेबसाइट की मदद से प्राप्त कर सकते हैं। उसने ऐसे लोगों की सूची बताई जिन्हें कभी राशन वितरित नहीं किया गया राज्य की किसी भी राशन दुकान से। तो जैसे ही आप इस पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इसी तरह से पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको जिला सेलेक्ट करना है, उसके बाद में पता बिना बायोमेट्रिक यानी अंगूठा सत्यापन के सामग्री दी गई है। उसके बाद में दोस्तों हम बात करते हैं अपने एन एफ एस ए के लंबित अस्वीकृत लाभार्थियों की जानकारी चाहते हैं। मान लीजिए अगर आपने खाद्य सुरक्षा योजना में फॉर्म अप्लाई किया, आपको पता नहीं है कि आपका फॉर्म कहाँ तक सबमिट हो गया, रिजेक्ट हो गया, क्या हो गया, तो इसकी भी जानकारी आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद में आपको अपना जिला सेलेक्ट करना है, क्षेत्र का प्रकार सेलेक्ट करना है, पंचायत समिति सेलेक्ट करना है और ग्राम पंचायत सेलेक्ट करना है। तो यहाँ से आप अपने खाद्य सुरक्षा योजना का जो फॉर्म अप्लाई किया ऑनलाइन ई मित्र के माध्यम से, उनकी आप जानकारी यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। जैसे लंबित N F S A ration card 124 है, अस्वीकृत N F S A ration card 9 है। तो इस तरह से आप अपनी पंचायत की डिटेल है वो चेक कर सकते हैं कि आपकी पंचायत में कितने लोगों ने खाद्य सुरक्षा योजना के लिए अप्लाई किया है और कितने लोगों का राशन कार्ड है वो लंबित है, कितने लोगों का रिजेक्ट हो गए। ये सभी जानकारी आप यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पर आपको टोकन नंबर मिल जाएगा। ये जानकारी दोस्तों आपको हर किसी के माध्यम से नहीं बताई जाती है, लेकिन आप यहाँ से देख सकते हैं, आप अपने पंचायत के, अपने ज़िले के सभी के यहाँ पर डिटेल देख सकते हैं। जैसे ही यहाँ पर आपका ओपन होता है तो आपको अधिक जानकारी पर क्लिक करना है। जैसे ही आप अधिक जानकारी पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लंबित या फिर अस्वीकृत N F S A ration card धारी का विवरण आ जाएगा। यहाँ पर आपको टिप्पणी भी दी जाएगी कि ये राशन कार्ड है वो ऑलरेडी से एन एफ एस ए में यस है, और अगर कोई अन्य कारण होगा तो वो भी यहाँ पर आपको टिप्पणी में दिखा दिया जाएगा कि आपका राशन कार्ड है वो लंबित क्यों है या रिजेक्ट क्यों हुआ है, तो इसकी भी जानकारी आप यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। देखेंगे तो यहाँ पर आपको टिप्पणी में मिल जाएगा कि आपके राशन कार्ड का फॉर्म जो आपने अप्लाई किया है खाद्य सुरक्षा योजना में, उन उस फॉर्म में क्या दिक्कत है। जैसे यहाँ पर कि आप सभी यहाँ पर देखेंगे टिप्पणी में दिया गया है निर्धारित प्रारूप में आवेदन करें, सेक्रेटरी रिपोर्ट में फैमिली के सदस्य हैं उनकी सही डिटेल भरें। यहाँ पर आप जो भी टिप्पणी दी गई है उनके अनुसार दोबारा से री अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह से दोस्तों मान लीजिए कि कितने लोगों को राशन मिलता है, तो सबसे पहले आपको अपना जिला सेलेक्ट कर लेना है, उनके बाद में पता जो भी है ग्रामीण शहरी वो सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में आपको अपनी पंचायत समिति सेलेक्ट कर लेना है और क्लिक कर देना है। जैसे ही आप खोजे पर क्लिक करेंगे तो उस पंचायत समिति में जो भी ग्राम पंचायत है उन सभी की डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाएगी। जैसे एग्जाम्पल के लिए एक नंबर पंचायत समिति हम लेते हैं तो उसके बाद में आपको अधिक जानकारी पर क्लिक कर देना है। जैसे ही इस ग्राम पंचायत की अगर आप जानकारी चाहते हैं तो उसके ठीक सामने आपको मिलेगा अधिक जानकारी। जिस ग्राम पंचायत की जानकारी आप चाहते हैं उस ग्राम पंचायत के ठीक सामने आपको मिलेगा अधिक जानकारी। तो जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो उस ग्राम पंचायत में जितने भी राशन कार्ड धारी हैं जिनको राशन दिया जा रहा है उन सभी की डिटेल आपको मिल जाएगी। यहाँ पर आप ये भी देख सकते हैं कि कितने राशन कार्ड बीपीएल हैं, एपीएल हैं, तो ये भी जानकारी आप यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप अपने गांव में राशन कार्ड नंबर देखना चाहें, लिस्ट देखना चाहें तो यहाँ पर आपको अपने गांव के राशन कार्ड नंबर की भी लिस्ट मिल जाएगी। उसके ठीक सामने आपको मिलेगा अधिक जानकारी। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे जो आपको नाम दिया गया, जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सदस्य कितने हैं, कितनी बार राशन दिया गया है, तो वो सभी डिटेल भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। जैसे एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं, जैसे अगर आप नौ सौ बहत्तर दो सौ तीन मान लीजिए अगर आप चाहते हैं कि मेरे ग्राम पंचायत में इस आदमी की अगर आपको जानकारी चेक करनी है तो आप यहाँ से जानकारी है वो प्राप्त कर सकते हैं कि इसके राशन कार्ड में कितने सदस्य हैं, उनकी क्या-क्या उम्र है। ये ऑनलाइन आप खुद चेक कर सकते हैं और फ्री में कर सकते हैं। ये बिल्कुल फ्री है, आपको एक भी रुपया नहीं देना होगा। साथ ही आप ये भी देख सकते हैं कि कितने राशन कार्ड को यहाँ पर राशन दिया जा रहा है। दोस्तों आप अपने संपूर्ण ग्राम पंचायत के राशन कार्डों की लिस्ट है वो देख सकते हैं, उनकी जानकारी है वो प्राप्त कर सकते हैं कि किन किन को यहाँ पर राशन कार्ड के माध्यम से गेहूं है या फिर केरोसिन है जो दिया जा रहा है, उनकी भी डिटेल आप यहाँ से देख सकते हैं।
सुरक्षा योजना में जुड़ा हुआ है तो आपको ज़रूर आयुष्मान भारत योजना का लाभ मिलेगा। इस पॉइंट के बाद में हम आयुष्मान भारत योजना के बारे में बताएँगे कि आप आयुष्मान भारत योजना की सूची किस तरह से देख सकते हैं कि आपका नाम है या नहीं है, आपको आयुष्मान भारत योजना का लाभ दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा, इसकी भी जानकारी आप किस तरह से देख सकेंगे वो हम आपको अभी बताने वाले हैं। इस तरह से आपके सामने जन सूचना पोर्टल 2019 ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको जन सूचना पोर्टल 2019 ठीक इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जन सूचना पोर्टल का जो मेन डैशबोर्ड है वो ओपन हो जाएगा। इस सेवाओं पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेवाएँ पर क्लिक करेंगे तो राजस्थान सरकार के द्वारा जो हाल ही में ऑनलाइन अपडेट की गई सेवाएँ हैं उनके बारे में डिटेल में आपको बता दिया जाएगा। तो यहाँ पर आपको मिलेगा आयुष्मान भारत योजना का पोर्टल मिल जाएगा और आपको मिलेगा आयुष्मान भारत महात्मा गांधी राजस्थान स्वास्थ्य बीमा योजना एस बी वाई। जैसे ही आप यहाँ पर देख सकते हैं स्टार्टिंग में पाँच नंबर जो ऐप है, पंचायत आपकी सरपंच की किसी भी की भी डिटेल आप यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं, वो भी बिना आरटीआई के। यहाँ पर जो डिटेल पहले पूछी जाती थी वो आरटीआई के माध्यम से पूछी जाती थी, अब बिना आरटीआई के माध्यम से यहाँ से कोई भी चेक कर सकता है। जैसे आयुष्मान भारत महात्मा गांधी राजस्थान स्वास्थ्य बीमा योजना में अगर आप जुड़े हुए हैं या नहीं हैं तो इसकी भी जानकारी अगर आप प्राप्त करना चाहें तो यहाँ से आपको इस पर क्लिक कर देना है आयुष्मान भारत के पोर्टल पर, और उसके बाद में आप अपना जिला सेलेक्ट करेंगे। जो भी आपका जिला है वो जिला सेलेक्ट करेंगे। जिला सेलेक्ट करने के बाद में आपको अपना पता है वो ग्रामीण है शहरी है वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। मान लीजिए अगर आप ग्रामीण हैं तो आप ग्रामीण सेलेक्ट करेंगे, अगर आप शहरी हैं तो शहरी सेलेक्ट करेंगे। पंचायत समिति सेलेक्ट कर लेना है। पंचायत समिति सेलेक्ट करने के बाद में आपको अपना ग्राम पंचायत है वो सिलेक्ट कर लेना है। जो भी आपका ग्राम पंचायत है वो सिलेक्ट करें, उसके बाद में आपको खोजे पर क्लिक कर देना है और उसके बाद में आपके अपने गांव यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। जैसे आपके गांव के सामने यहाँ पर मिलेगा अधिक जानकारी। मान लीजिए अगर आपका यहाँ पर जापदा कालान है तो इसके ठीक सामने आपको मिलेगा अधिक जानकारी। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके गांव में जितने भी लोगों को आयुष्मान भारत योजना का लाभ दिया जा रहा है उन सभी की डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाएगी। पैकेज कोड मिल जाएगा, पैकेज राशि मिल जाएगी, लेन देन की तारीख भी यहाँ पर आपको मिल जाएगी। तो लाभार्थी का नाम, लाभार्थी का पिता का नाम और पता, एड्रेस भी पूरा यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो इस तरह से आप देख सकते हैं। अगर आप आयुष्मान भारत योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो आपका राशन कार्ड है वो खाद्य सुरक्षा योजना में जुड़ा हुआ होना चाहिए, तभी आपको आयुष्मान भारत योजना का लाभ दिया जाएगा।
और अगर आपने आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत लाभ उठाया तो उसकी भी डिटेल आप यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं कि आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत आपको कितने रुपए का पैकेज दिया गया था, क्या डेट थी और पैकेज नंबर क्या था। तो ये जानकारी भी आप यहाँ से फ्री में प्राप्त कर सकते हैं। ये राजस्थान सरकार के द्वारा हाल ही में जारी किया गया जन सूचना राजस्थान का पोर्टल है। आप यहाँ से राजस्थान के हर नागरिक की डिटेल चेक कर सकते हैं कि उनका राशन कार्ड बना हुआ है या नहीं बना हुआ है, उसके राशन कार्ड से खाद्य सुरक्षा योजना में जुड़ा हुआ है या नहीं हुआ है, और उन्होंने अप्लाई किया है तो उसके राशन कार्ड में क्या दिक्कत हुई है, क्यों रिजेक्ट हुआ है, आप बिना आरटीआई के यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों ये तो था आज का हमारा वीडियो। खाद्य सुरक्षा योजना 2020 में राशन कार्ड है वो उनकी सूची आप किस तरह से देख सकते हैं कि आप अपने ग्राम पंचायत में कितने राशन कार्ड खाद्य सुरक्षा योजना में जुड़े हुए हैं, कितने राशन कार्ड बीपीएल है, स्टेट बीपीएल है, अंत्योदय या फिर एपीएल है, तो कितने लोगों को राशन पर दिया जा रहा है, ये सभी डिटेल आप किस तरह से देख सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, आपके समझ में आई होगी। अगर फिर भी आपके मन में कोई सवाल विचार है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हमारी तरफ से आपको रिप्लाई किया जाएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, thanks for watching. आपका दिन शुभ हो।